फ्रेंड्स देखिए, अगर आपने एक GST नंबर बना लिया और GST नंबर बनाने के बाद जो आपको मंथली Return फाइल करना होता है वो आप भूल गया, तो आपको क्या होता है, लेट फीस पे करना होता है। तो बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है कि इसमें लेट फीस भी लगता है। तो फ्रेंड्स मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने GST नंबर बना लिया तो एवरी मंथ आपको Return फाइल करना ही करना है। अगर आप भूल जाते हो तो आपको लेट फीस देना है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आपका फाइन लग गया है तो कैसे आप पेमेंट कर सकते हो। इसमें थोड़ा जो प्रोसेस है थोड़ा ट्रिकी रहता है, इस वजह से आप वीडियो को देख लीजिए। और अगर आपका फाइन लगा हुआ है तो इस तरीके से आप पेमेंट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्रोसेस करने के लिए आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है। तो ब्राउजर ओपन करके आपको GST पर लॉगिन होना है। तो लॉगिन होने के लिए आपको इसमें सर्च कर देना है GST लॉगिन। तो इसमें सर्च करते इस टाइप से शो हो जाएगा। जो फर्स्ट वाला लिंक आएगा इस लिंक पे ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। यूजर नेम पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा मई मंथ का GSTR-1 file किया हुआ है और GSTR-3 भी अभी तक मैंने फाइल नहीं किया है, आप देख सकते हो इधर। तो अभी मैं आपको फाइल करके दिखाऊंगा और इसमें ही मतलब लेट फी देना होता है। तो थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद इधर देखिए ऑप्शन दिया गया है डैशबोर्ड का, तो डैशबोर्ड में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इसमें आपको इस तरीके से शो हो जाएगा। तो File Return इस ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और इसमें देखिए जो फाइनेंशियल ईयर है ऑलरेडी चूज रहेगा, फिर क्वार्टर इसमें भी चूज रहेगा। फिर आपको पीरियड में जाके आपको मई महीना चूज कर लेना है, क्योंकि जून तो अभी चल रहा है, तो मई महीना आपको चूज करना है। तो चूज करने के बाद फिर आपको सर्च कर देना है। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा GSTR-1 file किया हुआ है और GSTR-3 भी अभी तक नहीं किया गया है, ड्यू डेट है 20। और इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा प्रिपेयर ऑनलाइन, तो इसी ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। और देखिए इसमें नील फाइल करने का ऑप्शन नहीं आ रहा क्योंकि इसमें फाइन है, इस वजह से नील फाइल करने के लिए ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर आपका कोई भी फाइन नहीं रहेगा तो इसमें नील फाइल करने के लिए आएगा, तो नील में टिक करके ही आप फाइल कर सकते हो। लेकिन अगर आपका कोई भी लेट फी रहेगा तो इस तरीके से आपको शो हो जाएगा और जितना भी फीस रहेगा आपका यानी फाइन रहेगा इधर शो हो जाएगा। आप देख सकते हो मेरा सिक्सटी रुपीज है, आप देख सकते हो किसमें है। तो इसमें आप देख सकते हो मेरा सेंट्रल टैक्स है थर्टी रुपीज और स्टेट टैक्स है थर्टी रुपीज, यानी टोटल मेरा सिक्सटी रुपीज पे करना होगा। तो इसमें थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूंगा, तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद इधर ऑप्शन आएगा, आप देख सकते हो प्रोसीड टू पेमेंट, तो इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हो मेक पेमेंट, तो इसी ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको येस कर देना है। तो येस करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो होगा। फिर देखिए पेमेंट मेथड आ रहा है, आप किस तरीके से पेमेंट करना चाहते हो, ई पेमेंट है, फिर आप काउंटर NEFT, RTGS, तो ये सब मोड से आप पेमेंट कर सकते हो। तो मैं इधर चूज करूंगा ई पेमेंट। तो फ्रेंड्स ई पेमेंट में क्लिक करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा जनरेट चालान, तो जनरेट चालान इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से कुछ डिटेल शो हो जाएगा। तो आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद इधर देखिए select mode for e payment, और इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि नेट बैंकिंग है, क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, फिर यूपीआई का ऑप्शन भी दिया गया है। तो नीचे वाला जो ऑप्शन है यूपीआई, तो इस ऑप्शन को मैं चूज कर लेता हूँ। तो चूज करने के बाद फिर आपको देखिए इसमें दो ऑप्शन आ रहा है, यानी कोटक महिंद्रा बैंक का एक ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके पास कोटक महिंद्रा का बैंक नहीं है तो भी आप इसमें टिक कीजिए, आपको देखिए यूपीआई देने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इसमें टिक कर लीजिए और नीचे जो ऑप्शन है I agree का, तो इसमें भी आप टिक कर लीजिए। तो टिक करने के बाद फिर मेक पेमेंट इस ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, जस्ट टिक बॉक्स में टिक करना, टिक करके स्किप this step इस ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा और आपको यूपीआई आईडी देने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इधर आपका यूपीआई आईडी दीजिए। यूपीआई आईडी देने के बाद फिर मेक पेमेंट फॉर सिक्सटी रुपीज इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इसमें आपको टाइमर दिया जाएगा, इस टाइम के अंदर ही आपको फोन पे से पेमेंट कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए उसमें फोन पे हो, गूगल पे हो, जो भी आप यूपीआई देंगे उसमें एक नोटिफिकेशन जाएगा। उस नोटिफिकेशन में आपको क्लिक करके आपको जो पिन है आपका, तो पिन आप एंटर कर देंगे तो आपका पैसा काट हो जाएगा और काट होने के बाद इधर आपको शो हो जाएगा कि आपका जो पेमेंट है पेमेंट सक्सेस हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से शो हो जाएगा your payment is successfully completed हो गया। तो होने के बाद फिर आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो मैं आपको कहूंगा डैशबोर्ड में फिर से आप आइए। आने के बाद फिर इधर जो फाइल रिटर्न्स का ऑप्शन है इसमें क्लिक कर दीजिए। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो होगा। फिर से आप पीरियड इधर से चूज कर लीजिए मई महीना, फिर आपको सर्च कर देना है। तो सर्च करने के बाद फ्रेंड्स फिर से आपको जो GSTR-3B इस ऑप्शन में आना है, प्रीपेयर ऑनलाइन इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा, क्लोज कर देना है। तो क्लोज करने के बाद फिर आपको थोड़ी स्क्रॉल डाउन करना है, प्रोसीड टू पेमेंट इस ऑप्शन में आना है। तो आने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। फिर से आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है, मेक पेमेंट पे आना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से आएगा, येस कर देना है। फिर आपको देखिए ऑफसेट सक्सेसफुली हो चुका है, यानी आपका जो पैसा है पैसा एडजस्ट हो चुका है। आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो होगा। थोड़ा स्क्रॉल डाउन कीजिए, देखिए प्रोसीड टू फाइल आ चुका है। तो प्रोसीड टू फाइल इस ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। ऑथोराइज्ड सिग्नेटरी इसमें आपको जस्ट सेलेक्ट में क्लिक करके आपका नाम चूज कर लीजिए। नाम चूज करने के बाद फिर फाइल विथ ईवीसी ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। फिर आपको इस तरीके से शो हो जाएगा। प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद फिर आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को इधर आप एंटर कर दीजिए। एंटर करके वेरीफाई के ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। तो वेरीफाई के ऑप्शन में क्लिक करते ही आपका रिटर्न फाइल कंप्लीट हो चुका है। आपका GSTR-1 पहले हुआ था, अभी GSTR-3 भी कंप्लीट हो चुका है और आपका जो भी फाइन था फाइन भी मतलब पेमेंट हो गया। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप आराम से घर बैठे आपका Mobile se ही अगर कोई भी फाइन लग गया है आपका GST नंबर पर तो आप पेमेंट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.